अब हम ये चाहते हैं कि ये जो marks यहां पर लेखे गए हैं इनमें computer का total हमें यहां पर मिले यह दिखिए इस पार्ट को मैं highlight कर देता हूं एक अलब तलर से ताकि आपको पता चलता रहेगा कि यहीं पर हमें इसका total चाहिए तो यह दिखी यहां पर हमें इसका total चाहिए अभी क क्या करेंगे is equal to sum का formula लगाएंगे कुछ इस तरीके से यह सम का formula लगाया और computer के total यहां से लेकर यहां तक अब select कर जाएगे यह select कर दिया अब यहां पर enter अगर मैं press कर देता हूं तो यहां पर इसका total आ जाता है computer का total आ जाता है अब यह 530 आ यहां पर अगर हम number increase करने जैसे students के नाम भी increase हो जाएंगे और number increase होते चले जाएंगे तो ती नाम मैं यहां पर increase कर देता हूं ठीक है अब यहां पर नाम भी लिख लिए यहां पर आपको दिखाए पड़ा होगा c16 दिखाए तो आप c16 यानि रो नंबर आपको किवाल रो नंबर हटा देना है और फिर यह कमाल कोने लगेगा देखिए यह रो नंबर हटा दिया हमने अब अब यहां पर इंक्रीस करेंगे तो इस तरह के से इंक्रीस होता चलाएगा यह बढ़ी असाट प्रिक है और अगर आपको इस तरह की जरुवत लगती है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं कैसी लगी ये वीडियो मुझे comment box में बताईएगा thank you for watching this video